अस्सलाम अलेकुम दोस्तों आज हम आपको दिखाएंगे इस प्रेपेंट इसमें हमने लिया है डी को और हम आपको इस पर करकर दिखाएंगे यह देखिए आप इसको बहुत बराबर बराबर करना होता है यह देखिए और दोस्तों हवा के प्रेशर को हल्गा रखना पड़ता है जिससे के प्लिशिंग हमारी सही आए दोस्तों हमने इसकी बेज बना रखी दी देखिए आप नीचे हमने बिचा रखा है जिससे के नीचे फरश खराब नहीं हो इतना हम इसे हलकी हवा से डालेंगे उतना इसमें अच्छी आईए यह प्यदि दोस्तों हमने इसके हवा के बिरेशन को बहुत अंका कर रखा है और अपने हाथ को बरावर बरावर चालाना कि दोस्तों हमारी वीडियो को एंड तक जरूर देखें कि इतना आप इसको हलके हवा से डाले में उतना इसमें फिनिशिंग आएगी देखिए आप दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक जरूर करें आप लाइक नहीं करते हैं कि देखिए दोस्तों अब हम आपको हाथ से करकर दिखाएंगे यह जो आगे की टककर होती है इसे हम हाथ से इसलिए करते हैं कि अगर हम इसे प्रेशर से करेंगे तो माज जो है जादा वेस्ट होगा देखिए जो जो आगे लकडी की मार्जन होती है उसको हम खास से कर रहा है आप चाहें तो गलफ्स कभी इस्तमाल कर सकते हैं पLaugh जी जाफ्ट हाओ कि अजिया है जी जी है अगर हम इसको कम परेशर से करेंगे परेशर से तो हमें टेपिंग का इसकामाल बहुत करना पड़ेगा यह हाथो हाथ सुन जाता है अगर हम दरास पर भी इसी तरीके दे कर रहे है और यह देजिए बाद में हम इसको और क्लियर करते हैं जो माय का पर आया है उसको हम इससे साफ कर रहा है दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें अगर आया है